नवस्कार बच्चों स्वागता आपका Concept King Series के नए एपिसोड में तो इस एपिसोड में आज हम सिखेंगे Integration as a Limit of Sum ये क्या Concept है सर बेटा जैसे देखो ये आपको कोशन दिख रहा है आप इसमें सोच रहोंगे जैसे मैं करूँ क्या क्या मैं इसमें के की वैलिई पुट करता जाओ यह तो पूरी Σीरिज बन जाएगी क्या क्यों पूर्ट करते जाएzigए अंपने सर यहा से वृद वैड़ी सिरिज ड़न जाएगी हमारे पास तो उस सिरिस का हमने सम कैसे निकाल सकते हैं उसको सिखाता हूं उस बात को हम क्या क्यते हैं concept, as a, limit as a sum, integration as a limit of sum, integration as a limit of sum, very very important है, generally definite integration में count करा जाता है, generally definite integration में count किया जाता है, आपको अगर जब आप pyq करा हूंगा, मैं जब आपको और यहां खुद से भी बैटे प्रैक्टिस कर रहे होगे तो ऐसे वाले कुशन जनरली बुक वाले डेफिनेट इंटीगरेशन के साइड पर डाल देते हैं या फिर लिमिट के जैप्टर में मिल जाएंगे ऐसे होता है इसके अंदर कॉंसेप्ट हमें क्या करन क्या है इन फिर्व इंफिनेटी समस्य अगर डिनोमिनेटर में अ जाएगा जब तुम एड़ेशन की इन उन जायगा जो किश्राल इन इन आजाएगा तो वेसिरा से पहला क्या है जी आप ब्रिंक डिनोमिनेटर ग्रिंक्प्रें ट्रौं मैक्सिमंपावर उफ-ई-इन इन इन डिनोमिनेटर सबसे पहले बटा इन डिनोमिनेटर यह पहला काम कर दोगे step 2 जैसे कि यहाँ पर बैटे करने पर जैसे कि यहाँ पर करने पर आप notice कर रहे हैं मैं करता भी रहता हो तो आपको दिखेगा कि सर अच्छा मैंने बैटे क्या करा limit n tends to infinity summation of n की value 1 से लेके n की power 4 को ही common ले ले तो n की power 4 को जैसी बैच्चे तुम common लेते हो तो आपका बैच्चे क्या बजाएगा जी 1 plus k by n का whole square और बैटे यह कितना बन जाएगा k by n की power 4 यह आपका बन जाएगा जी सिदा कर सिदा तो बैटा अब इससे benefit क्या होगा आपका n cube से एक n कट जाएगा एक 1 by n बच जाएगा तो अब बगला step क्या है बैटे आपको क्या करना है put k by n equal to x put करना है और find limits and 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 1 by n equal to dx जो 1 by n बचाएगा बटे उसको का put करना है dx put करना put k by n equal to x and dx step 3 है बटे step 3 है कि find limits find upper limit and lower limit of integration find upper limit or lower limit of integration and replace replace summation sign इस sign को with integration के sign से इसको बैटा integration के sign से replace करेंगे ठीक है या आप इसको ऐसे भी समसकते है replace integration sign with summation sign with integration अब integration है तो बैटे इसकी तरको lower limit भी चाहिए और upper limit भी चाहिए होगी मैंने बोला ना definite integration है तो lower limit और upper limit कैसे निकालेंगे for limits के लिए बैटा यह limit कैसे निकालेंगे आपको क्या करना है बैटे put कर दिया आपने k by n रख दिया ना x के बराबर done अब आप क्या करेंगे k की value के की value सबसे पहले आप बैटे put करेंगे 1 और फिर put करेंगे n पहले 1 और फिर बैटे n तो यानि कि जब मैं बैटे k की value put कर देता हूं 1 तो मेरा बैटे कितना हो जागा और लिमिट कितनी दे रखी है infinity लिमिट बैटे कितनी दे रखी है infinity put कर दे बैटे limit यहां पर limit भी लिख लो लिखना है तो यहांपर मैं लिख देता हूं साथ साथ, लिमिट यहां भी लिख देता हूं, बस, लिमिट n tends to infinity, पुर बटे n tends to infinity, k by n x हो गया, अब जैसी बटे तुमने यहां पर k की वेल्यू one put करी है, यह आपका one होगा, लिमिट पुट करना, one by infinity कितना होता है, वेले लेटू, zero होता है, तो x की वेल्यू यहां से maximum value, पहले minimum और फिर maximum, अब maximum value पुट करूँआ, तो बटे n tends to infinity, n by n, कट जाएगा, यह x आजएगा, यह एक्स की वेल्यू बटे कितनी आ गई, one आगी, तो यह निकि लोवर लिमिट बटे zero हो जाएगी, और अपर लिमिट कितनी हो जाएगी, one हो जाएगी, बस तो इस तरी इसको बतल दिया है, integration के sign में, इसको बतल दिया integration के sign, तो सारा का सारा system हट जाएगा, बचे का क्या मेरे लेड़ू, यह बचे का integration, आसे का, zero से लेके one तक, यहाँ पे था one by n था, यहाँ पे बटे one by n था, k by n को बटे हमने क्या पूट करा, x का square, this is one plus में x का square, और x की पा upon में, one plus में x का square, और x की power 4 into में dx, बस अब आपको इसका integration करना है, यह तो बेटा भोती जानीवानी form है, definite integration है, इसको सिखाये जाता है, क्या करना होता है, जब भी ऐसे उपर, नीचे 4 आजा है, उपर square आजा है, 4 और square आजा है, उपर नीचे किस से divide करना है, x square से, divide numerator, divide numerator and denominator by x square, ऐसे integration की tricks में आपको ले के आता रहूँगा, concept के लिए, अभी तक अगर तुमने नहीं कराया ना, तो बेटा, चैनल पर अगर आप जाएंगे, तो चैनल पर सारी playlist रेटी कर रहा हूँगे, तुमारे लिए, पढ़ते जाओ, जे दोर जो भी सासानी से निकले, सारी tricks concept तुमें मल पर लिख के दे दूँगा, ठीक है, ताबाश, आगे बढ़िए बटा, तो numerator denominator को आप x square से divide करिए, क्या बन जागा ये आपका integration, this will be equal to 0 से 1, और divide कर रहा तो बटे 1 by x square, प्लस में 1, और नीचे जाएंगे तो बटे 1 by x square, प्लस में 1 और ये x square, ये सारा कुछ अब आपको नीचे बनाना होता है, याद आ रहा है कुछ, हाँ, नीचे आपको इसको completing square में बनाना है, ताकि ऊपर वाले नंबर बन जाए, मैं ऊपर वाले को बटे ऐसे लिख लेता हूँ, और नीचे वाले को बंद करूँ तो a plus b का whole square बन रहा है, मैं a minus b का whole square बनाऊ लगाएंगे, minus two आएगा, तो minus two plus two से चला जाएगा, इसको हमने completing square से बंद कर लिया, अब यह आपको पता चलेगा, इसार जैसी आप इसको t put करते हूँ, जैसे मैं इसको यहाँ पर कर देता हूँ, जैसे मैं x minus one by x को बंद कर रहा हूँ, one plus में one by x square का dx कितना आ जाएगा, यहाँ पर वाला बेटे कितना आ गया, नीचे वाला बेटे रूट, यह कितना हो जाएगा, टी का square प्लस, root three का square, आ गया समझ, अब यहाँ तो पेटे सिदा सिदा हमारा formula होता है, 10 inverse वाला याद आ गया, तो 10 inverse का हमारा formula क्या बनेगा, one by a, one by a बेटे यह होता है, this is one by a, right, 10 inverse, 10 inverse x by a, x बेटे कितना होगा, यहाँ पर t होगा, और t by root three, यह आपका बन जाएगा, t की value रख दो और limit put कर देते हैं, जल्दी से, t को बेटा value put कर देते हैं, इतना आ जाएगा जी, one by root three, one by root three, 10 inverse, और t की value क्या थी जी, t की value, x minus, x minus, x minus, one by x, अब क्कोन में बेटे root three, और इसको बेटे आपने यहाँ पर put कर दिया, कहां से कहां तक, 0 से लेके 1 तक, x की limit है, कहां से कहां तक, x की limit, 0 से लेके 1 तक है, बस बेटा, put कर दिया, जल्दी से शुरू हो जा, one by root से लिए तो बहार ही आ गया था, जैसी one put करोगे, one minus one, zero, तो पहले में लेट डू कितन आ जागा, 10 inverse 0, next पे, 10 inverse, जैसी बेटे आप देखो के, 0 minus 1 by 0, 1 by 0 कितना होता है, infinity, यानि कि कितना आ रहा है, minus infinity आ रहा है, और minus infinity बतला, minus pi by 2, कितना लगाएगा, बेटे, minus pi by 2, अंदर minus minus, plus हो जाएगा, तो बेटे कितना आ गया, pi by 2 root 3, तुमारा answer आ गया, pi by 2 root 3, यानि कि कौन सा option हो जाएगा, c is your right answer, इस पर कार बेटे आपको limit of sum करना हो था, question बहुत असान था, July shift में 2022 में जब paper मुश्किल बोला जा रहा था, काफी बच्चों को, शायद उनको एक concept नहीं पता होगा, I hope आपको इस concept king series से ये पता चल गया होगा, अगर आपको question आ गया ना comment section ने बताना, अगर आपको आता है तो, ठीक है, अगर आपको आता है, तो बटा मुझे इसका answer ना, comment section में देना, ठीक है, मैं इंतिजार करूँगा, आपके comment का, और बाकी, ये PDF में बेटे नीचे, जो PDF है, ये PDF में नीचे टेलीगर गूरूब है, महापे share कर दूँगा, बाकी भाई सब समझ आ गया हो, तो दोस्तों के साथ भी share करना, वीडियो को लाइक करना, चैनल को subscribe करना, आग गयाने में वाले ओर अमेजिंक करने, ठीक है, तब तक के लिए अपना ध्यान रखेगा, बाई-बाई, टेक केर, जाहें